T twenty world cup 2024 में टूर्नामेंट का तेईसवां मुकाबला श्रीलंका और नेपाल के बीच होने वाला है। ये मैच खेला जाएगा लाउडर हिल फ्लोरिडा, यानी कि फ्लोरिडा के मैदान पे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि श्रीलंका वर्सेस नेपाल मैच के लिए pitch report कैसी होने वाली है, साथ ही इस मैच के लिए वेदर अपडेट क्या है, वेदर रिपोर्ट क्या कहती है, दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या है, दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है, सब कुछ आपको बताएंगे क्योंकि ये मैच बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। श्रीलंका की हालत बहुत खराब है, अब तक ये टूर्नामेंट उनको बिल्कुल भी रास नहीं आया है क्योंकि दो मैच खेले हैं और दोनों में ही टीम को हार का सामना करना पड़ा। वहीं अगर नेपाल की बात करें तो नेपाल की टीम पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेल रही है और इस बार इस टीम का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी उस स्तर का देखने को नहीं मिला। एक मैच खेला, उसमें भी टीम को हार का सामना करना पड़ा। यानी कि इस मैच को जो भी टीम जीतेगी वो टूर्नामेंट पे अपना खाता खोलेगी। स्पेशली श्रीलंका के लिए मुकाबला करो या मरो का होने वाला है क्योंकि अगर श्रीलंका ये मैच भी हार गया, अगर श्रीलंका ने हार की हैट्रिक लगा दी तो श्रीलंका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 से बाहर हो जाएगा, उनका बस्ता पैक हो जाएगा। श्रीलंका को सब कहेंगे टाटा बाय बाय। हालांकि श्रीलंका को अभी भी अगर बने रहना है तो हर हाल में ये मुकाबला जीतना पड़ेगा। अब बात करते हैं इस मैच की pitch report की। श्रीलंका बनाम नेपाल मुकाबला Central Broward Regional Park Stadium में खेला जाएगा। ये पिच आमतौर पर बल्लेबाजों के लिए काफ़ी अनुकूल होती है। हालांकि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है सतह धीमी हो जाती है, जिससे स्पिनर्स को मदद मिलती है। पहले बल्लेबाजी करना और बड़ा स्कोर बनाना इस मैदान पर बेहतर साबित हो सकता है। फ्लोरिडा के मैदान पर हमेशा हाई स्कोरिंग मुकाबले होते देखे गए हैं। इस मैदान पर बड़े-बड़े स्कोर बनते हैं, लेकिन पिछले कुछ समय से यहाँ की विकेट थोड़ी धीमी रही है, यानी कि स्टार्टिंग में बल्लेबाजी करने वाली टीम को थोड़ा फायदा मिलेगा। जितना वो रन बनाएंगे उनका उनको डेथ ओवर्स में फायदा मिलने वाला है। थोड़ा स्लो पिच है, यानी कि एक हाई स्कोरिंग मुकाबला भले ही हो ना हो, लेकिन एक रोमांचक मुकाबला होने की पूरी उम्मीद है। अब मुकाबला रोमांचक होने वाला है क्योंकि दोनों ही टीमों को अपनी पहली जीत की तलाश है। ऐसे में कहीं बारिश मैच के मजे को खराब तो नहीं कर देगी। नजर डालते हैं वेदर रिपोर्ट के ऊपर। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो मैच के दिन बुधवार 12 जून को लाउडर हिल में काले बादल छाए रहेंगे। दिन में बारिश होने का अनुमान है और तापमान 31 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। श्रीलंका के और नेपाल के फैंस के लिए एक बुरी खबर है कि इस मैच में बारिश का असर देखने को मिल सकता है। बारिश की प्रेडिक्शन की गई है, यानी कि श्रीलंका के फैंस के लिए बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं है। श्रीलंका की टीम वैसे ही उस टीम की लंका लगी हुई है, बहुत ही खराब परफॉर्मेंस श्रीलंका खेल रही है। लगातार ये टीम दो मुकाबले हार चुकी है। ऐसे में अगर बारिश ने इस मैच में खलल डाला तो श्रीलंका के सारे रास्ते बंद हो जाएंगे। दोनों टीमों को एक एक अंक से संतुष्ट रहना पड़ेगा, जो कि श्रीलंका के लिए बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं है। बात अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड की करें तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में ये पहला मौका होने वाला है जब श्रीलंका और नेपाल के बीच कोई मुकाबला खेला जाएगा। अभी तक इतिहास में, टी ट्वेंटी के इतिहास में इन दोनों टीमों के बीच कोई भी मुकाबला नहीं खेला गया। ये वाकई में एक बड़ा मैच होने की पूरी उम्मीद है। बात अगर श्रीलंका की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की करें, Pathum Nissanka, Kusal Mendis wicket keeper, Sadeera Samarawickrama, Dhananjaya de Silva, Charith Asalanka, कप्तान वानिंदु हसरंगा, एंजेलो मैथ्यूज, दासुन सनाका, महीश तीक्षणा, नुवान तुषारा और मथीशा पथिराना।
इस मैच के लिए श्रीलंका की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन में हमने एक बदलाव किया। कमिंडू मेंडिस की जगह पर सदीरा समरविक्रा को टीम में शामिल किया है, क्योंकि टीम की बल्लेबाजी बहुत ही खराब देखने को मिल रही है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ टीम नसाउ स्टेडियम में 77 के मामूली से स्कोर पर ऑल आउट हो गई थी, जबकि बांग्लादेश के खिलाफ भी टीम ने केवल 124 का मामूली रन स्कोर बोर्ड पर लगाया। वाकई में शुरुआती दोनों मैचों में श्रीलंका के बल्लेबाज टीम की हार का सबसे बड़ा कारण रहे। जब बल्लेबाज रन बना के नहीं देंगे तो गेंदबाज उसको डिफेंड कैसे करेंगे? ना 77 रन डिफेंड कर पाए गेंदबाज, ना फिर 124 डिफेंड कर पाए। बाकी में श्रीलंका के लिए बहुत शर्मनाक रहा। और श्रीलंका की टीम मानते हैं कि नई टीम है, लेकिन इस टीम के कई सारे खिलाड़ी टी ट्वेंटी क्रिकेट में लगातार एक्टिव रहते हैं, टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते रहते हैं, आईपीएल भी खेलते हैं। उसके बाद भी इस टीम का परफॉर्मेंस उस स्तर का देखने को नहीं मिला। कहीं ना कहीं ये भी कहना गलत नहीं होगा कि वानिंदु हसरंगा के ऊपर कप्तानी का प्रेशर साफ तौर पर देखा जा रहा है। दासुन सनाका उनसे कप्तानी ली गई, उम्मीद थी कि कप्तानी का प्रेशर उनके ऊपर से हट चुका है, परफॉर्मेंस उनकी देखने को मिलेगी, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी ख़राब देखने को मिल रही है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ उन्होंने तीन विकेट लिए थे, लेकिन पिछले मैच में बांग्लादेश के खिलाफ ना बतौर बल्लेबाज चले ना ही बतौर गेंदबाज चले, जो कि श्रीलंका की हार का एक बड़ा कारण भी रहा। एंजेलो मैथ्यूज इस टीम के सबसे सीनियर प्लेयर हैं, लेकिन वो भी टीम को लगातार डिसअपॉइंट कर रहे हैं। एंजेलो मैथ्यूज का रन ना बनाना भी इस टीम के लिए कहीं ना कहीं टेढ़ी खीर साबित हुआ है। ऊपर से वानिंदु हसरंगा बल्लेबाजी में लगातार बदलाव कर रहे हैं, कभी खुद के बल्लेबाजी ऑर्डर चेंज करते हैं, वो एक लोअर ऑर्डर के पावर हिटर हैं, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में उनको ऊपर क्रम पर बल्लेबाजी करते देखा गया है, जो कि कहीं ना कहीं अच्छे संकेत नहीं है। बैटिंग ऑर्डर इस टीम का बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है। कुशल मेंडिस, पाथुम निसंका इस टीम के दो सीनियर प्लेयर्स हैं, लेकिन दोनों ही प्लेयर्स आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, जो कि श्रीलंका की हार का एक बड़ा क्रूशियल फैक्टर ये भी रहा है, क्योंकि अगर टॉप स्टार्ट नहीं मिलेगा, टॉप ऑर्डर से शुरुआत नहीं मिलेगी, तो टीम बड़ा स्कोर कैसे लगाएगी। चरित असलंका ने भी निराश किया है। ऊपर से अगर स्पिनर्स की बात करें, महेश तीक्षणा उस तरीके की लय में नजर नहीं आए, वानिंदु हसरंगा उस तरीके के विकेट नहीं ले पाए, नुवान तुषारा, दिलशान मधुशंका या फिर मतीशा पथिराना, सभी ने निराश किया है। श्रीलंका की टीम वाकई में काफ़ी घटिया परफॉर्मेंस करेगी, ऐसा किसी ने अनुमान भी नहीं लगाया था। श्रीलंका ने बहुत डिसअपॉइंट किया। 2012 में इस टीम ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, फाइनल तक का सफर तय किया, 2014 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जीता, लेकिन उसके बाद से श्रीलंका की टीम लगातार आईसीसी के इवेंट में शर्मनाक परफॉर्मेंस करती आ रही है। बात अगर नेपाल की पॉसिबल प्लेइंग 11 की करें तो इनके लिए एक बड़ा मैच होने वाला है, क्योंकि ये टीम इतना बड़ा टूर्नामेंट खेल रही है। श्रीलंका के साथ इनका आमना सामना है। पिछले मैच में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन नेपाल की प्लेइंग 11 पर नजर डालते हैं। कुशल भुर्तेल, आसिफ शेख विकेट कीपर, अनिल शाह, रोहित पौडेल कप्तान, कुशल मल्ला, दीपेंद्र सिंह एरी, गुलशन झा, सोमपाल कामी, करण केसी, अविनाश बोरा और सागर ढकाल। नेपाल को पिछले मुकाबले में नीदरलैंड के खिलाफ छह विकेट से मिली हार का सामना करना पड़ा था। नेपाल एक वो नेशन है जो धीरे धीरे क्रिकेट में तरक्की कर रहा है, आगे बढ़ रहा है और इस टीम के लिए फैन फॉलोइंग भी देखते ही बनती है। जब भी नेपाल मैच खेले, चाहे वो अपने देश में खेले, नेपाल में खेले या फिर दुनिया के किसी भी कोने में खेले, इस टीम को फुल ऑन सपोर्ट मिलता है। काफ़ी सारे फैंस इस टीम के स्टेडियम में सपोर्ट करने आते हैं, झंडा लेकर आते हैं, टीम की जर्सी पहनकर आते हैं। इस टीम के प्रति वाकई में क्रिकेट के जो जुनून है वो देखते ही बनता है। टीम अच्छा कर कर भी आ रही है, टीम लगातार टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक्टिव है, लगातार टी ट्वेंटी क्रिकेट खेल रही है एसोसिएट देशों के साथ, लेकिन वर्ल्ड कप में पहले मैच में इस टीम ने डिसअपॉइंट किया। इस टीम के पास टी ट्वेंटी के लिए परफेक्ट प्लेयर्स हैं। रोहित पुडेल कप्तान है इस टीम के, धुरंधर बल्लेबाज भी हैं। दीपेंद्र सिंह एरी, इनके नाम टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे कम गेंदों में अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड दर्ज है। नौ गेंदों में फिफ्टी लगा चुके हैं, एक ओवर में छह छक्के भी लगा चुके हैं, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने भी डिसअपॉइंट किया। आसिफ भी इस टीम के पास है, विकेट कीपर हैं। कुशल मल्ला इस टीम के पास है जो कि तूफानी बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं नेपाल की टीम को संदीप लामिछाने अपने पूर्व कप्तान की कमी डेफिनेटली खल रही है। आपको बता दें कि संदीप लामिछाने इस वर्ल्ड कप में यूएसए के उनका वीज़ा नहीं मिला था अमेरिका का, जिसके चलते वो यूएसए के लेग में टीम के साथ शामिल नहीं हो पाए। लेकिन वेस्ट इंडीज़ में जब टीम अपने मैच खेलेगी तो वहाँ पे संदीप लामिछाने आपको स्क्वाड में नजर आ सकते हैं, क्योंकि संदीप को वेस्ट इंडीज़ का वीज़ा मिला है। हालांकि अमेरिका का वीज़ा ना मिलने के चलते वो टूर्नामेंट का हिस्सा नहीं थे। अब श्रीलंका जो कि दो मैच हार चुका है, नेपाल जिसकी शुरुआत काफ़ी ख़राब रही थी, कौन ये मैच जीतेगा? भारतीय समय अनुसार यह मुकाबला बुधवार बारह जून को सुबह पाँच बजे खेला जाएगा। इस मुकाबले का जो टॉस है वो होगा साढ़े चार बजे। अब आप बताइए कि कौन सी टीम ये मैच जीतने वाली है। पल पल की अपडेट आपको न्यूज़ नेशन पर मिलने वाली है, News Nation Sports पर। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।